इसके साथ और एक बात सच है कि मैन हमेशा रिस्पेक्ट करता है दूसरे मैन की, वो किसी women की रिस्पेक्ट नहीं करता। अब ऐसे में कहोगे कि दुनिया में तो और भी women हैं जो बहुत कुछ कर रही हैं और अभी भी बहुत कुछ उखाड़ लिए हैं और लाइफ में आगे भी बढ़ रही हैं, उन सबकी रिस्पेक्ट तो हम करते हैं। पर यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान से समझना कि रिस्पेक्ट दो तरह की होती है। एक होती है सुपरफिशियल रिस्पेक्ट और एक होती है जेन्युइन रिस्पेक्ट। सुपरफिशियल मतलब होता है किसी की और बैड मैनर ना दिखाना, बैड बिहेव ना करना, डिसरेस्पेक्टफुल बिहेव ना करना, ये हो जाता है सुपरफिशियल रिस्पेक्ट, जो दुनिया में कोई भी मैन हो women हो जो इंसान बन के जन्म लिए हैं सभी को मिलता है, अक्सर बहुत लोगों को मिलता है। इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। बड़ी बात है किसी को जेन्युइन रिस्पेक्ट दिखाना, और जेन्युइन रिस्पेक्ट पाने के लिए इंसान को काबिल होना पड़ता है, मैन हो women हो कोई भी इंसान को पहले काबिल होना पड़ता है इस रिस्पेक्ट को गेन करने के लिए। पर कुछ भी हो जाए, चाहे एक इंसान कितना ही काबिल क्यों ना बन जाए, एक मैन हमेशा जेन्युइन रिस्पेक्ट किसी women को नहीं देता। <clears throat> हमेशा वो men को ही देते हैं जो काबिल होते हैं। जेन्युइन रिस्पेक्ट मतलब होता है कि सर झुक जाना सम्मान से, किसी को अपना इंस्पिरेशन बनाना कि हम आपकी तरह बनना चाहते हैं, आप हमें वो रास्ता दीजिए जिस रास्ते पे चल के आप इतने बड़े हुए हैं, वो रास्ता हमें सिखाइए, हमें अपना स्किल सिखाइए। ये होता है जेन्युइन रिस्पेक्ट। क्योंकि men के दिमाग में कुछ ये चलता है कि वो हमेशा एक women को पावरलेस एंटिटी की तरह वो देखते हैं। Women मतलब होता है वीक, पावरलेस। ऐसे में कोई women अगर पावरफुल बनती हैं, कोई अगर स्ट्रॉन्ग कोई पोजीशन होल्ड करती हैं, चाहे वो पॉलिटिशियन हो या फिर कोई सेलिब्रिटी, कोई आर्टिस्ट जो बहुत पावरफुल हैं, उसके हाथ में लॉ है, ऐसा अगर पावरफुल अगर वो बन जाती हैं, तब भी लोग रिस्पेक्ट तो देते तो हैं, पर वो रिस्पेक्ट किस चीज़ को देते हैं? जो पावरफुल पोजीशन वो होल्ड करके बैठी हुई है, उनकी उनकी पावर, उसके पास क्या पोजीशन है, उस चीज़ की हमेशा रिस्पेक्ट करते हैं, पर इंडिविजुअली उस इंसान को रिस्पेक्ट वो नहीं देते। अगर कोई मैन किसी women को बोलते हैं कि हम आपकी तरह बनना चाहते हैं, हम आपके बहुत सम्मान करते हैं, अगर ऐसा कुछ बोलते हैं तो वो ये मीन करना चाहते हैं कि आपके पास जो पावर है, जो पोजीशन है, वो हमें चाहिए, हमें कुछ ऐसा बताओ ताकि वो हम पा जाए। इसका डायरेक्ट मीनिंग ये नहीं होता कि हम आपकी तरह बनना चाहते हैं, आपके एटीट्यूड, आपका कैरेक्टर, आप कौन सी पर्सनालिटी आप होल्ड करती हैं, वो हमें नहीं चाहिए, आपके पास जो पावर है वो हमें चाहिए। पर सेम बातें अगर मैन अगर दूसरे मैन को बोलते हैं कि हम आपकी तरह बनना चाहते हैं, तो वो लिटरली वो यही मीन करना चाहते हैं कि हम आपकी तरह बनना चाहेंगे, यानी कि आपके कैरेक्टर, आपका एटीट्यूड वो हमें चाहिए, आपके जैसा पावरफुल हम बनना चाहते हैं ताकि पावरफुल पोजीशन हम होल्ड कर पाए। फ़र्क को यहाँ पे समझना, क्योंकि दिमाग में हमेशा ये ट्रांसलेशन होता है कि मैन मतलब होता है पावरफुल। अगर कोई मैन किसी चीज़ को पोजेस करके रखे हैं, इसका मतलब ये है कि वो मैन अपने आप में वो पावरफुल हैं। वो चीज़ अगर उनसे छीन भी लिया जाए तब भी वो मैन हमेशा पावरफुल ही रहेंगे। पर women को ऐसा देखा नहीं जाता। Women को पावरफुल तब तक मानी जाती है जब तक उसके पास कोई पावरफुल चीज़ें उसके हाथ में है। जैसे वो चीज़ छिन जाती है उसी समय से वो पावरफुल नहीं रहती। ऐसे में देखना कि कोई पुराने कोई राजा महाराज, उनकी अगर हिस्ट्री देखोगे जैसे चार पांच क्वीन वो रखते थे। ऐसे में टॉप प्रायोरिटी लिस्ट में, फेवरेट लिस्ट में वही वुमेन आती थी जो ब्यूटीफुल हैं, जो वीक हैं, फेमिनाइन हैं और सबमिसिव हैं। ऐसी women हमेशा फेवरेट लिस्ट में होती हैं। और बाकी जितने क्वीन हैं जो पावरफुल हैं, शक्तिशाली हैं, जो लीडर बनने के लिए काबिल हैं, वो तो हैं ही, पर फेवरेट लिस्ट में हमेशा ऐसी women आती हैं जो ये चार कैरेक्टर वो होल्ड करती हैं। और उनको भी ये बातें पता थी कि ये जो जेन्युइन रिस्पेक्ट है वो कभी भी किसी women को दे नहीं पाएंगे। इसीलिए क्या होता है, एक वर्शिपिंग करना स्टार्ट कर दिया है। Women को हमेशा गॉड की जगह पे रख दी गई है। ये भी एक सुपरफिशियल फॉर्म होता है रिस्पेक्ट दिखाने का कि वर्शिपिंग करना, women की पूजा करना। स्कैम 1992 में एक डायलॉग था कि आपका ये जो कॉमन मैन है वो हमेशा मैन क्यों होता है, किसी women क्यों नहीं होती? और उसके रिप्लाई कुछ ऐसा था कि women are special. ये बात ऐसे men के द्वारा ही बनाई गई है ताकि वो जेन्युइन रिस्पेक्ट कभी ना देना पड़ जाए। हमेशा वो सुपरफिशियल फॉर्म, सुपरफिशियल रिस्पेक्ट पाने के लिए women दौड़ती रहे। ये men के द्वारा ही बनाए गए हैं। वो हमेशा किसी women को गॉड की जगह में बिठा देंगे, गॉड की चेयर पर बिठा देंगे, वो सही है, पर किसी रूलर के चेयर पे वो नहीं बिठाएंगे जहाँ से वो ऑर्डर दे पाए। Men की टेंडेंसी में हमेशा ये था कि वो हमेशा रूल करना चाहता है। अगर उसे ये मौका नहीं मिलता तब भी वो खुद की टेरिटरी बना के उस पर वो रूल करेंगे, पर वो ज़रूर रूल करेंगे। जैसे अगर कौन सी मूवी, बाहुबली मूवी में क्या था कि बाहुबली को घर से निकाल दिया था, पर जहाँ पर भी वो जाता है वहाँ पे वो किंग बन जाता है। ऐसे में भल्लाल देव वो तो राजा है, पर बाहुबली हमेशा हर एक जगह पे वो राजा है। अगर किसी मैन को रूल करने के लिए कोई भी नहीं मिलता, कोई भी ऐसा नहीं मिलता जो उसके ऑर्डर को फॉलो कर पाए, तो यही चीज़ें वो अपने बच्चों पे दिखाते हैं। घर में आके बच्चों पे कुछ ऑर्डर देते हैं ताकि कुछ मोमेंट के लिए ही सही ये फील आए कि हम भी रूलर हैं, हम भी रूल कर रहे हैं। और इसीलिए men पर्टिकुलर women को रूलर की चेयर पे नहीं बिठाते। अगर वो बिठाते हैं तो इसके पीछे बिग रीज़न है, कोई बहुत बड़ा पर्पस है, और वो पर्पस बहुत सेल्फिश होता है। वो अपने फ़ायदे के लिए वो खुद रूल करना चाहता है, इसलिए पपेट बना के किसी women को बिठाते हैं ताकि वो खुद रूलर बन जाए। ऐसे में ऐसे में ज़्यादातर जो women होती हैं वो स्वतंत्र नहीं होती, वो, वो एक पपेट होती है। इसलिए कोई अगर ऑफिस हो, कोई अगर अपने कुछ ग्रुप या फिर कम्युनिटी हो जहाँ पे women लीड करती हैं और उस women के नीचे जितने भी men काम करते हैं वो हमेशा अपने आप को बदकिस्मत मानते हैं कि ऐसा तो कुछ तो ग्लिच हो रहा है, कुछ तो रॉन्ग हो रहा है, ये सही नहीं हो रहा है। डीप इनसाइड वो ही मानते हैं। और जैसे ही वो women उस पावर से हट जाती हैं, उस women के लिए रिस्पेक्ट बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, क्योंकि हमेशा वो रिस्पेक्ट यही करते हैं, उस पोजीशन की हमेशा रिस्पेक्ट करते आए हैं। ओनली पुरुष को ही उसके एटीट्यूड, उसके स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर और बिहेवियर के लिए रिस्पेक्ट की जाती है, पर ये सारी चीज़ें अगर women में है भी तब भी उसको रिस्पेक्ट किया नहीं जाता। ये सच है।